बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Maths with Afshan. Class eight हम कर रहे हैं Exercise 7A। ठीक है, 7A के फर्स्ट थ्री क्वेश्चंस मैं अपनी वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ। आप मेरे चैनल पे जाके इनसे रिलेटेड लेक्चर इजीली अटेंड कर सकते हैं। आज की वीडियो में करेंगे question number four to seven. Question number four की स्टेटमेंट है the nth term of the number sequence is given by. अब आपको nth term दी गई है, ठीक है। पहले अभी हम यहाँ पे क्या करते रहे हैं, nth term को फाइंड करते रहे हैं। अभी यहाँ पे nth term आपको दी गई है। फर्स्ट पार्ट में आपको कहा गया है कि work out the first three terms of number sequence. आपने फर्स्ट थ्री जो है टर्म्स है वो इसकी निकालनी है फर्स्ट पार्ट में, ठीक है। और सेकंड पार्ट में हमें क्या कहा गया है, सेकंड पार्ट में हमें कहा गया है here are the first five terms of another number sequence. यहाँ पे आपको फिर से फाइव टर्म्स दी गई हैं, तो इसका आपने क्या करना है, nth term of sequence find करना है, ठीक है। हम दोनों पार्ट्स को वन बाय वन सॉल्व करेंगे। फर्स्ट पार्ट को पहले सॉल्व करते हैं। nth term जो हमें गिवन है तो उसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, first second and third term को फाइंड करते हैं। क्वेश्चन का सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सोल्यूशन स्टार्ट करने से पहले बच्चों मैं कहूँगी अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अभी सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। Exercise 7A का क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट पार्ट बच्चों हम सॉल्व करने लगे हैं, ठीक है। इसमें हमें nth term दी गई है, हमने फर्स्ट थ्री टर्म्स जो है वो फाइंड करनी है। फर्स्ट टर्म फाइंड करेंगे, ठीक है। फर्स्ट टर्म के लिए अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे लिख लेते हैं for first term, first term we put n is equal to one, ठीक है। हमें क्या गिवन है, T n is equal to five n plus two. First term हम फाइंड कर रहे हैं। अब हम जहाँ पे n है वहाँ पे वन पुट कर देंगे। टी एन की जगह पे वन, फाइव एन की जगह पे वन प्लस टू, ठीक है। फाइव को आप वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव आ जाएगा, तो आप यहाँ पे लिखेंगे फाइव प्लस टू। फाइव में टू को ऐड करेंगे तो सेवन आ जाएगा। तो ये बच्चों आपकी क्या आ गई है, फर्स्ट टर्म आ चुकी है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सेकंड टर्म फाइंड करते हैं। For second term we put n is equal to two. अब हम टू पुट करेंगे, ठीक है। अब आपने पहले यहाँ पे फार्मूला लिखना है, T n is equal to five n plus two. T लिख के एन की जगह पे अब आप टू लिख देंगे, फाइव लिख के एन की जगह पे टू लिख देंगे प्लस टू।
फाइव को टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो टेन आ जाएगा, टेन में आप टू को ऐड कर लेंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा। ये आपकी सेकंड टर्म भी आ चुकी है, ठीक है। ये हमने फर्स्ट टर्म फाइंड की है, ठीक है, और ये सेकंड टर्म फाइंड की है। अब इसकी थर्ड टर्म भी ऐसे ही फाइंड कर लेते हैं। यहाँ पे लिख लेते हैं for third term we put n is equal to three. Formula लिखते हैं T n is equal to five n plus two, ठीक है। ये nth term है, nth term. अब n की जगह पे मैं लिख दूंगी थ्री, यहाँ पे भी फाइव, n की जगह पे थ्री प्लस टू, फाइव और थ्री आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, फिफ्टीन हो जाएगा, fifteen plus two is equal to seventeen. ये हमारी थर्ड टर्म आ चुकी है। फर्स्ट टर्म सेवन आई है, सेकंड टर्म हमारी ट्वेल्व है और थर्ड टर्म हमारी कितनी आ चुकी है, सेवनटीन आ गई है। क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट पार्ट मुकम्मल हो गया है। सेकंड पार्ट में बच्चों अब हमें क्या कहा गया है कि हमें इसमें क्वेश्चन में, ये आपको मैं क्वेश्चन दिखा रही हूँ, हमें इसमें सीक्वेंस दिया गया है फर्स्ट फाइव टर्म्स का, five, eleven, seventeen, twenty three, twenty nine. आपने क्या करना है, इसके लिए nth term expression को फाइंड करना है, जैसे कि हम प्रीवियस क्वेश्चंस में पहले करते आए हैं। यहाँ पे nth term हम फाइंड करते हैं। Nth term find करने के लिए बच्चों पहले हम यहाँ पे सीक्वेंस को लिख लेंगे, जो कि हमें सीक्वेंस गिवन है। हम सीक्वेंस यहाँ पे लिख लेते हैं। सीक्वेंस हमें दिया गया five, eleven, seventeen, twenty three, twenty nine, ठीक है, एंड कंटिन्यू है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, फार्मूला लगाना है यहाँ पे nth term find करने के लिए। क्या फार्मूला होता है, T n is equal to T one plus n minus one into D. अब आपने टी वन यहाँ पे क्या लेना है, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। फर्स्ट टर्म आपकी टी वन है, यहाँ पे फाइव आ जाएगा। डी आप कैसे लेंगे कि सेकंड टर्म को आपने ऊपर रखना है, फर्स्ट टर्म को आपने रखना है नीचे, करना है माइनस अलेवन में से फाइव माइनस किए तो सिक्स, ठीक है। तो ये आ गया डिफरेंस सिक्स। इसको भी आप कर सकते हैं, ठीक है, इसको भी आप कर सकते हैं। इन सबको आप ऐसे करेंगे, सेवनटीन को ऊपर रखेंगे, इलेवन को नीचे माइनस करेंगे, तो इनका सबके दरमियान जो इनका डिफरेंस है वो सिक्स का ही बनेगा, ठीक है। तो डिफरेंस सिक्स आ गया है। अब यहाँ पे जो आपको गिवन फार्मूला है nth term वाला, उसमें अब आपने क्या करना है, वैल्यूज़ को पुट कर लेना है। टी एन लिख के फाइव, टी वन की जगह पे आप फाइव लिख दोगे, प्लस एन माइनस वन को आप एज it is लिखोगे, डी की जगह पे आप सिक्स लिख दोगे। अब आप मल्टीप्लाई कर लोगे, टी एन को आप ऐसे ही फाइव, अब ये जो सिक्स है एन के साथ मल्टीप्लाई होकर सिक्स एन हो जाएगा, सिक्स माइनस वन से मल्टीप्लाई होकर माइनस सिक्स हो जाएगा। अब सिक्स एन को आप ऐसे ही लिखेंगे, माइनस सिक्स में से प्लस फाइव माइनस करेंगे तो ये देखिए ना माइनस सिक्स प्लस फाइव तो माइनस वन आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस वन। तो ये हमने nth term इस सीक्वेंस की फाइंड करनी थी जो कि हम फाइंड कर चुके हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर का सेकंड पार्ट बच्चों कंप्लीट हो गया है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं। Exercise 7A को क्वेश्चन नंबर फाइव है। A sequence of number is shown. अब इसमें भी आपको क्या दिया गया है, एक सीक्वेंस दिया गया है, ठीक है। उसका आपने nth term जो है एक्सप्रेशन फाइंड करना है। फिर क्या करना है, सेकंड पार्ट में आपने उसकी हंड्रेड टर्म जो है सीक्वेंस में वो भी फाइंड करनी है। दोनों पार्ट्स को हम सॉल्व करते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है बच्चों, ये आप एक दफ़ा समझेंगे तो आप इजीली तमाम जो है क्वेश्चंस कर सकेंगे। अब हमने क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करना है। इसमें हमें सीक्वेंस गिवन है, ठीक है, two nine sixteen twenty three thirty, ठीक, continue. Find expression of nth term. First part में हमने इसका nth term का एक्सप्रेशन फाइंड करना है। आपको पता है कि nth term find करने के लिए फार्मूला क्या होता है, T N is equal to T one plus, ठीक है, N minus one into D. अब आपको देखना है कि टी वन क्या है। टी वन अब आप देखें यहाँ पे हमारा जो सीक्वेंस है उसमें फर्स्ट टर्म हमारी क्या है, टू। फिर आपने डिफरेंस देखना है, ये नाइन है और ये टू है। आप नाइन को ऊपर रखें, टू को नीचे माइनस करेंगे तो सेवन इसका क्या आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है। अब आप सिक्सटीन को ऊपर रखें, नाइन को नीचे रखें, उसको भी माइनस करेंगे तो आपका सेवन ही बनेगा। यानी इन तमाम जो नंबर्स हैं इनके दरमियान जो डिफरेंस है वो सेवन का आ रहा है। अब फार्मूला में इसको पुट करेंगे, टी एन ऐसे लिख के, टी वन की जगह पे मैं टू लिख दूंगी plus N minus one, D की जगह पे मैं सेवन लिख दूंगी। फिर आपने टी एन को एज it is लिखना है। अब ये टू भी ऐसे ही आ जाएगा, ये सेवन एन के साथ मल्टीप्लाई होकर seven N, seven minus one से मल्टीप्लाई होकर माइनस सेवन हो जाएगा। अब आपने क्या करना है, ये माइनस सेवन है प्लस टू है, सेवन में से आपने टू को माइनस करना है तो फाइव आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम क्योंकि बड़ी रकम सेवन की उसके साथ माइनस है तो माइनस फाइव लिखेंगे। तो ये हमने इसकी क्या थी, nth term find करनी थी, ये हम इसकी nth term find कर चुके हैं। अब इसका सेकेंड पार्ट बच्चों हमें दिया गया है, उसमें हमें कहा गया है find the hundred term in sequence. आपने इस सीक्वेंस में हंड्रेड टर्म फाइंड करनी है। जो अब आप एन टर्म फाइंड कर चुके हैं आप उसको पहले लिखेंगे, ठीक है, यही आपने अभी फाइंड की है ना। अब इसमें आपने हंड्रेड टर्म को फाइंड करना है। आपने क्या करना है, put N is equal to hundred. अब यहाँ पे एन की जगह पे हम हंड्रेड पुट कर देंगे, टी हंड्रेड, ठीक है, सेवन लिख के एन की जगह पे हंड्रेड माइनस फाइव, हंड्रेड को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन हंड्रेड माइनस फाइव, ठीक है, टी हंड्रेड। तो इसका मतलब होता है हंड्रेड टर्म। तो अब यहाँ पे सेवन हंड्रेड में से आपने फाइव को माइनस करना है तो आपका आंसर आएगा सिक्स नाइन्टी फाइव। तो ये आप हंड्रेड टर्म फाइंड कर चुके हैं, सिक्स नाइन्टी फाइव।
क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। Exercise 7A को क्वेश्चन नंबर सिक्स है the first five terms in a number sequence are, ठीक है, first five terms number sequence में आपको गिवन है, ये है ten seven four one minus two continue, ठीक है। इसके दो पार्ट्स हैं, फर्स्ट पार्ट में भी आपको nth term find करनी है, सेकंड पार्ट में हमें फिफ्टी, फिफ्टी टर्म फाइंड करनी है। यहाँ पे हंड्रेड करनी थी, यहाँ पे फिफ्टी करनी है, क्वेश्चन सेम ही है, ठीक है। आपने पहले nth term find कर लेनी है सीक्वेंस की, फिर जो आपका आंसर आ जाएगा वहाँ पे एन की जगह पे फिफ्टी पुट करके आपने फिफ्टी टर्म फाइंड कर लेनी है। सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। इसमें बच्चों फर्स्ट पार्ट में हमने क्या फाइंड करनी है, nth term find करनी है। तो nth term के लिए हम क्या करेंगे, पहले फार्मूला लिख लेंगे। यहाँ पे लिखेंगे T N is equal to T one plus N minus one into D. अब टी वन आपने यहाँ पे क्या पुट करना है, यहाँ पे देखें टेन दिया गया है इस सीक्वेंस में, यहाँ पे टेन है और डी जो है वो कितना दिया गया है, अब आप देखें सेवन है और ये टेन है, ठीक है। सेवन को आप ऊपर रखेंगे, टेन नीचे रखेंगे, माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा। छोटी रकम में से बड़ी रकम को जब माइनस किया जाता है ना, माइनस का साइन आता है, तो अब यानी इनका डिफरेंस माइनस थ्री का आ रहा है। तो अब यहाँ पे आप क्या लिखेंगे कि D is equal to minus three. अब इसको इसमें फार्मूला में पुट कर देंगे nth term में, टी एन लिख के टी वन की जगह पे ten plus N minus one as it is, D की जगह पे माइनस थ्री। टेन अब आपने ऐसे लिखना है और माइनस थ्री को आप एन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस थ्री एन हो जाएगा। माइनस थ्री को माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और थ्री वन ज़ार थ्री हो जाएगा। अब टेन प्लस थ्री कितना हो जाएगा, थर्टीन माइनस थ्री एन। ये बच्चों हम इसकी nth term find कर चुके हैं। अब हमने क्या करना है कि हमने अब इसकी फिफ्टी जो टर्म है वो फाइंड करनी है। हम क्या करेंगे, ये सेकंड पार्ट मैंने नीचे लिखा हुआ है, find the fifty term of the sequence. अब हम ये जो हमने nth term find की है पहले तो हम वो लिख लेते हैं, T N is equal to thirteen minus three N, ठीक है। अब यहाँ फिफ्टी टर्म फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, for fifty term we put n is equal to fifty, T N, ठीक है। टी लिखने के बाद एन की जगह पे फिफ्टी लिख लेंगे, थर्टीन माइनस थ्री लिख के एन की जगह पे फिफ्टी लिख लेंगे। थर्टीन माइनस फिफ्टी को थ्री से करेंगे आप मल्टीप्लाई तो कितना हो जाएगा वन फिफ्टी। अब आपने क्या करना है कि वन फिफ्टी में से आपने थर्टीन को माइनस करना है तो वन थर्टी सेवन आएगा। क्योंकि बड़ी रकम हमारी वन फिफ्टी के इसके साथ माइनस का साइन है, साथ में माइनस का साइन भी आएगा, ठीक है। ये हम इसकी फिफ्टी टर्म फाइंड कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी बच्चों कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं।
Exercise 7A को क्वेश्चन नंबर सेवन है, work out the nth term for this sequence 12, 22, 32, 42, 52। इसमें भी बच्चों आपको सीक्वेंस दिया गया है, इसकी भी आपने क्या करनी है, nth टर्म जो है वो फाइंड करनी है। इसका सोल्यूशन बहुत ईजी हम करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन के सोल्यूशन में बच्चों पहले हम लिख लेंगे हमने क्या फाइंड करनी है, nth टर्म फाइंड करनी है। तो nth टर्म ये हमने करनी है फाइंड। फार्मूला जो है वो हमें आपको पता है कि T N is equal to T one plus N minus one into D, ये nth टर्म फाइंड करने के लिए फार्मूला अप्लाई किया जाता है। अब आप क्या करेंगे कि टी वन, टी वन आप लिखेंगे कि कहाँ से, वो आप सीक्वेंस से लिखेंगे, आप देखेंगे फर्स्ट टर्म आपकी कौन सी है तो आप उसको टी वन कहोगे, वो ट्वेल्व है। डिफरेंस लिखोगे, डिफरेंस अब आप देखें कितना आ रहा है ट्वेंटी टू, ठीक है, और ये ट्वेल्व है। ट्वेंटी टू में से आपने ट्वेल्व को माइनस करना है तो आपका डिफरेंस टेन आ जाएगा, यहाँ पे टेन लिखना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो फार्मूला है उसमें पुट कर देते हैं टी एन लिख के टी वन की जगह पे twelve plus N minus one into ten लिख देंगे, डी की जगह पे टेन लिख दिया है। अब ट्वेल्व ऐसे ही आ जाएगा प्लस टेन एन के साथ मल्टीप्लाई होकर ten N minus ten one से मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा, माइनस टेन हो जाएगा। अब आप देखें बच्चों यहाँ पे टेन एन, ठीक है, इसी तरह रहेगा, और ट्वेल्व है और ये माइनस टेन है, ट्वेल्व में से आपने टेन को माइनस कर देना है तो आपको क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो ये आपने nth टर्म इसकी फाइंड करनी थी जो कि आप फाइंड कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन भी कंप्लीट हो गया है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें एंड वीडियो को लाइक करें। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।